जहां सत्ता में भाजबा नहीं होती वहां जैसरी राम और हिंदू खत्रे में होता है जहां सत्ता में भाजबा बैठी होती है तो वहां हिंदू सब ठीक चल रहा है 18 अक्तूबर को उत्तरब्रदेश के हिंदू वादी नेता कमलेश तिवारी की कुछ लोगों द्वारा हत्या कर दी गई थी इस हत्या के पीछे कौन लोग हैं यह अभी तक सपर्ष्ट नहीं हुआ है लेकिन मेंस्ट्रिम मीडिया ने इसे भी पाकिस्तान के साथ जोड दिया ह आपको बता दे कमलेश तिवारी के हत्या मामले के मुखे आरोपी रशीद पठान का पाकिस्तानी कनेक्शन सामने आ रहा है कमलेश तिवारी हत्या कान में बढ़ा जाँच का दायरा पाकिस्तान के लिंक की जाँच विजुटी ATS सूत्रों के मुथाविक सूरत से गिरफतार राशित पठान दुबाई में जिस कमपनी में करता था काम उसका मालिक पाकिस्तानी कमलेश तिवारी ने 2017 में एक पार्टी बिनाई थी जसका नाम उन्होंने हिंदू समाज पार्टी रखा था पिछले हफते बहुत बेरैमी से उनके घर में उनकी हत्या कल दी गई लखनाओ के डीजीपी द्वारा इस हत्य का कारण 2015 में कमलेश त्वारा दिये गए एक बयान को बताया गया है जो अभी प्रारंबिक जो हमें जानकारी मिली है फूशतास से उसमें ये बिली है कि रशीद पठान जो कम्प्यूटर का जानकार है और साथी साथ टेलर का काम करता है उसी ने ये इनिशिल प्लान बनाया था और इसको एक बहुत ही इंकरिज करने की चीज़ या उसको ये कह सकते हैं कि उसको अंदर से एक प्रोपेलर के रूप में काम करने का काम मौलान महसीन शेक सलीम ने किया उसी ने 2015 के जो बयान थे मिर्टक के जिसमें उनोंने कुछ अबजेक्शनिबल चीज़ कहा था जो वीडियो में में वाइरल हुआ उसके बाद मौलाना ने ये कहा कि ये वाजिबदार कतल होना चाहिए और इसे मारने की ज़रूर रख करते उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी अधित्यनात ने भी इस मुद्दे पर दोशियों पर सक्त कारेवाई करने के आदेश दिये हैं हिंदू समाज पार्टी के अध्यक्स थे से कमले इस्तिवाली कल लखनों में उनकी हत्या हुई है हत्यारे ऐसे लगता था कि पहले से ही उनके संपर्क में थे क्योंकि हत्यारे जिस रूप में आये थे और सुरक्सागार से पोछने के बाद सुरक्सागार से कह करके और सुरक्सागार के द्वारा कमले इस्तिवाली को पोछना की लोग मिलने के लिए आये हैं तो नहोंने का नहीं मेरे पास भेज दी थे हत्यारे उनके पास बैठे वहाँ चाय चल्पान किया और उसके बाद जो कमलेस तिवाडी के निजी साहयक थे और उनकी फुत्र थे उनको किसी चीज को खरीदने के लिए उन्होंने बाहर मार्केट में भेजा और इसी दोरान उनकी निर्ममत्या की है ये दोसाद पैदा करने की एक सरारत है इसमें कुछ लोगों को हिरासत में लिया गिया है जिनमें तीन लोगों को गुजरात में और दो लोगों को उत्तर प्रदेश में सेस अन्य लोगों के खिलाब प्रभावी कारवाई करने की तयारी चल लए है लगातार दविसे दी जा रही है इस वामले की फुरी बेवेशना और इसको एक स्पेसल इन्वेस्टिगेशन टीम को इसको दे करके इसी बीच कमलेश तिवाडिका उनकी हत्या से पहले का एक वीडियो काफी वाइरल हो रहा है जिसमें वे भाजपा के खिलाफ बोले थे यंदर रस्ते हैं लेकिन इनके कार्यकरताओं के लिए भी मेरे दिल में दर्द होती है और मैं लड़ने निकल पड़ता हूँ इन हराम खोरों के लिए जो मेरे पीछे दिनराथ पड़े हुए मेरी हत्या की साजिस रस्ते मेरी सुरच्चा अटा दिया योगी सरकार के आते ही फिर भी मैं लड़ रहा हूँ और इन्हें ये दिखा रहा हूँ कि मैं अपने दम पे लड़ रहा हूँ और हिंदों के लिए लड़ूंगा हिंदु समाज पार्टे के कारेकर तक कमलेश तिवारी की हत्या का इलजाम योगी, मोदी और संग पर लगा रहे हैं जब कमलेश तिवारी जी बार बार केंदर सरकार, परदेश सरकार को बार बार में अपनी सुरक्षा के लिए कहा गया और गुजरात पुलिस, ATS पुलिस ने ISI के दो आतंकवादियों के गिरफतार किया और ATS के सामने उन्होंने बेहन दिया कि हम कमलेश तिवारी जी की हत्या करने के मन्सा से बारत में आए और उनकी गिरफतारी होने के बाद भी भारत सरकार, भाजपा की सरकार, केंदर सरकार ने उनको सुरक्षा मोहिया क्यों नहीं कराई जबकि 2014 से पहले और उत्तर परदेश में योगी की सरकार से पहले की सरकारों में 17-17 पुलिस कर्मी उनकी सुरक्षा में रहा करते तो योगी जी की सरकार ने आते उनकी सुरक्षा वापस ली और इसके तहट हम इसको सीधा सीधा इसको मानते हैं उनका मडर नहीं किया गया उनकी हत्या करवाई गई है और इसमें सरकार का सीधा सीधा हम इसमें हाथ इसलिए मानते हैं क्योंकि सरकार ने उनकी सुरक्षा बाजबा नहीं है जहां सत्ता में भाजबा नहीं होती वहां जैसरी राम और हिंदू खत्रे में होता है जहां सत्ता में भाजबा बैठी होती है तो वहां हिंदू सब ठीक चल रहा है इसलिए बंगाल में हिंदू मारा जाता है तो हिंदू खत्रे में आ जाता है इनको राम य तथा कतित केवल भाजबा की गुलामी और गुलामी ही नहीं मैं यह कहूंगा आज देश में बहुत सारे शंगठन बाजबा के नाम की चूडिया पहन के उनकी गुलामी करने में लगे हैं आज कहां है वो संगठन जो कमलेश तिवारी जी हिंदुवादी नेता की हत्या हो जा इनका तो केवल मुस्लिम पर राजिनती करने का दंदा है इन्होंने मुस्लिमों के साथ सबका साथ सबका विगास तीन तलाग पर काम कर रहे हैं लोग हिंदुव के लिए नहीं कर रहे ना हिंदुव के लिए कहा है अगर हिंदुव के लिए कर रहे तो इनका एक ही मकसद है हिंदू नेताओं की हत्या कराना हिंदू नेताओं को दबाना जो इनके कहे में ना चले जो इनसे थोड़ा बिरोद करे उनको दबा देना इनका कमलेस्तिवारी की हत्या कराने का कारण इनका एक केबल मकसद संदेज देना अन्य हिंदू नेताओं को केबल मनोगल गिराना इसलिए ये आज हिंदू बिरोधी काम कर रहे हैं आज तक योगी सरकार होती हुई उसने वहाँ सुरक्षा क्यों नहीं दी कमनेस्तिवारी सुरक्षा मांग रहे थे प्रिदान मंत्री के अंकाराले में गई थी फाइले फिर कमलेश की माता जी ने भी उनकी हत्या का दोशी मौजूजा सरकार को बताया है योगी सरकार रहे है और जारी भर है कलेश और आजम खांके जमाने से तब कोई एंगुणी नहीं लगा पाये सि और योगी कि सरकार में हमरे बेटा का मरवाए डरेन योगी हिंदू के मरवाटर रहेन योगी हम योगी पर फट्ट पी योगी आमका इसापत देया है हमारे नहीं के हैं शिक्ता करता है जोगी फिर याजम शेटी आपके पैटेगी अपन्स अपनुद्ध मंदिर योगी अध्यक्स शिक्वार गुता जबरदस्ति एध्यक्स बनके लिखते हैं अब ये तो आने वाले दोनों में ही पता चलेगा कि असली हत्यारा कौन था पंजाब डुडे रिपोर्ट